My dear students, मैं Vinod Kumar Mishra, lecturer mathematics from Jwala Devi Saraswati Vidya Mandir inter college civil lines Prayagraj से आप सभी लोगों का काशी प्रांत यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। My dear students, जैसे हम जानते हैं कि हमारा बोर्ड एग्जामिनेशंस स्टार्ट होने वाला है, उसी के रेफरेंस में मैं आपके लिए मैथमेटिक्स का क्लास ट्वेल्थ का Model Paper लेकर आया हूं और आप इसको मेरे साथ रीड किए, अच्छे से अंडरस्टैंड करिए, निश्चित रूप से आपको बहुत ही बेनिफिशियल होगा। तो टाइम को कंज्यूम न करते हुए हम लोग अपने वर्कआउट करते हैं, राइट। चलिए, ये हमारा बच्चों पेपर 2024 का Model Paper है और इसमें आपका पहला क्वेश्चन है आपका MCQ, the function f from R to R, the function f from R to R defined by f x equal to x square will be. अब हमको क्या करना है, इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं और फंक्शन को हमको यहाँ पे पहचानना है कि किस टाइप का फंक्शन है, राइट। तो इसके लिए हमें क्या होता है कि जो ज़्यादातर समस्या आती है बार बार वही आती है फंक्शन के लिए कि x square equal to f x one equal to f y लेके चलते हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम्स आती है। जब भी कभी इवन फंक्शन हो जहाँ पे स्क्वायर हो उसके लिए क्या करते हैं, सिंपल तरीका है। ये देखिए, हमने वन वैल्यू लिया तो वन स्क्वायर क्या आएगा, वन आएगा। माइनस वन लिया तो भी क्या आया, वन आ गया। बस ऐसे ही देखा तुरंत चेक हो गया, ये वन वन नहीं है, ये मेनी वन है। क्या है, मेनी वन फंक्शन है, क्योंकि दो डिफरेंट लोगों के सेम इमेज यहाँ पे आ गई, राइट। तो मेनी वन अगर अगर मेनी वन है इसका मतलब ये वन वन नहीं होगा, फिर not one one function, right. अब रही बात की इसके हम बात करें कि ये वन वन तो ये आपका फंक्शन वन वन तो नहीं हुआ, ठीक है। अब ऑन्टो चेक कर लेते हैं। ऑन्टो के लिए क्या करते हैं, रेंज निकालते हैं। रेंज, हम रेंज देख रहे हैं, यहाँ पे डोमेन रियल नंबर है, को डोमेन रियल नंबर है। तो डोमेन का कोई नंबर लोगे तो रियल नंबर में क्या होता है, निगेटिव भी है और क्या है, पॉजिटिव भी है। पर हमारे पास जो आएगा वो पॉजिटिव रियल नंबर आएगा। क्या आएगा, पॉजिटिव रियल नंबर, राइट। तो अब पॉजिटिव रियल नंबर आएगा, लेकिन हमारा अब जो हमारा ऑन्टो का कंसेप्ट है क्या है, ऑन्टो कंसेप्ट क्या है कि रेंज इक्वल टू को डोमेन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, को डोमेन। पर को डोमेन यहाँ क्या है बच्चों, रियल नंबर है। मेरे पास क्या मिलेगा, पॉजिटिव रियल नंबर मिलेगा, इसलिए रेंज को डोमेन के इक्वल नहीं हो पाएगा, इसलिए ये फंक्शन हमारा जो है वो ऑन्टो नहीं होगा। तो हमारा जो है वो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, fourth option neither one one nor onto. Clear है? चलिए आगे बढ़िए।
अब आते हैं हम लोग इसके सेकंड पे, सेकंड पे आते हैं। सेकंड दिया हुआ है एक मैट्रिक्स का क्वेश्चन है कि if matrix A is equal to this much then the value of A square minus three A plus seven I, I मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो इसके लिए आपको कोई समस्या की बात नहीं है, ये बहुत ही, अ, यूजुअल क्वेश्चन है। आप आराम से ए स्क्वायर निकालोगे, ए इंटू ए से, राइट, ये आप कर लोगे। Three one two cross two की मैट्रिक्स है बच्चों, और आप इसको आराम से बहुत इजीली वे में इसको मल्टीप्लाई करके आप निकाल लोगे, यहाँ पे एलिमेंट्स आ जाएंगे, सब लोग पता ही है। अब ए स्क्वायर आएगा, अब यहाँ पे A square minus three A plus seven I, अब आई के लिए टू क्रॉस टू की आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो होती है वो क्या होगी, ये होगी वन जीरो जीरो वन। इसको आप सब्सटीट्यूट कर देंगे और आपका जो ऑप्शन आएगा उस ऑप्शन में क्या है, वो ऑप्शन दिया हुआ है A two A three A four A. तो जो ऑप्शन आएगा इसमें क्या होगा कि वो कोई ना कोई ऑप्शन इसको प्रिजर्व करेगा कि वो किस फॉर्म का है, वो आप चेक कर लेना। ये बहुत ही आसान काम है, राइट। फिर आते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं। आपका थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है कि वेक्टर ए दिया हुआ है, the projection of vector the, uh, on vector A the projection of vector B. ये बोला है कि प्रोजेक्शन बी का प्रोजेक्शन ए पे फाइंड करना है, बी का प्रोजेक्शन ए पे फाइंड करना है। तो बी का प्रोजेक्शन ए पे फाइंड करना है, ये आपको होता है क्या, A dot B on A पूछा है, तो ऑन जब रहेगा तो अपान क्या मॉड ए हो जाएगा। अब आपको पता है ए डॉट बी आप निकाल लोगे यहाँ से, two into one plus three into two plus two into one by mod A, solve कर लोगे, आपको इन चार अल्टरनेटिव में कोई अल्टरनेटिव मिल जाएगा। क्लियर सी बात है, ठीक। अब बच्चों यहाँ पे मैं फुल्ली सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये मॉडल पेपर है, इसमें आप कैलकुलेशन करिए हमारे साथ तो ही बेहतर होगा, ठीक है ना, क्योंकि आपको कंसेप्ट सब डेवलप्ड हो ही जा रहे हैं, राइट। इसके बाद हमारा आता है क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, integral, integral factor of differential equation this much, right. तो इंटीग्रल, इंटीग्रेशन फैक्टर जो होता है आपका वो ये होता है कि ये एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, क्या है, d y by d x plus p y equal to q type की है। तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है आपका e power p d x, क्या होता है, e power p d x, ठीक है ना। तो पी यहाँ पे है बच्चों, जस्ट वेट, ओके, सो हमारा क्वेश्चन होता है आपका, देखिए d y by d x plus p y equal to q, right. तो यहाँ पे पी क्या है आपका, पी है माइनस वन। सो इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो होता है डियर वो होता है e power integral p d x, तो e power integral minus one d x और माइनस वन का इंटीग्रल माइनस एक्स, तो ई पावर माइनस एक्स, ऑप्शन आपका second option is the right answer. आपका ई पावर माइनस एक्स क्या होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट पे आइए। ये पांचवा क्वेश्चन आपका है, the value of integral d x by under root is x square minus a square, this is the standard formula. So this is the option one correct है, one by two a log x minus a by क्या x plus a plus constant. ये तो जस्ट डेफिनेशन फार्मूलाज है, स्टैंडर्ड इंटीग्रल का एक फार्मूलाज है, राइट। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर दो पे आइए। क्वेश्चन नंबर दो बोल रहा है कि prove that, prove that this function is, prove that this function is continuous और not, prove that this function is continuous और डिसकंटिन्यूअस। क्लियर है? तो आपको पता है आप क्या करते हो, राइट लिमिट निकालते हो। तो राइट लिमिट के लिए क्या होगा, राइट लिमिट के लिए फंक्शन क्या होगा, ग्रेटर वाला लेंगे। तो आप रखो यहाँ पे एक्स की वैल्यू दो रखो, तो टू टू जा फोर प्लस थ्री, ये राइट लिमिट हमारी सेवन आ रही है। ओ सॉरी, यहाँ पे गड़बड़ी है, यहाँ पे सिंबल में मिसप्रिंट हुआ है, suppose this is less than two, okay. और लेफ्ट लिमिट जो है वो आपके लिए लेस देन वाला फंक्शन काम करेगा, तो टू टू जा फोर माइनस थ्री वन आया। अब वैल्यू ऑफ द फंक्शन जो है एफ टू निकाल लेते हैं। एफ टू कहाँ से निकालेंगे बच्चों, जहाँ पे इक्वल होगा, इक्वल यहाँ पे है, यहाँ पे है ना फर्स्ट फंक्शन में, टू टू जा फोर प्लस थ्री मतलब सेवन। तो हम देख रहे हैं कि राइट लिमिट और लेफ्ट लिमिट इक्वल नहीं आ रहा है, right limit not equal to what, left limit. तो therefore function is what, discontinuous, therefore function is discontinuous. बात क्लियर है? चलिए एकदम सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। Next question is if a is equal to uh, a cos theta and b is equal to a sin theta, find dy by dx, find dy by dx. What's problem? Okay, चलिए कंप्यूटर महोदय फंसा देते हैं बीच बीच में, कोई नहीं। और बच्चों आगे बढ़ते हैं। What is this?
Okay,
This is page.
if x is equal to I बच्चों, x is equal to a cos theta and y is equal to a sin theta, then find dy by dx, ठीक है ना। तो इसके लिए आ, चलिए, तो आपको एज you know इसको dx by d theta निकाल लेंगे हम लोग, क्या आएगा, माइनस ए साइन थीटा हो जाएगा इसका। यहाँ से हम जो है dy by d theta निकाल लेंगे बच्चों, ये क्या आएगा, ए कॉस थीटा आएगा। As we know dy by dx is equal to dy by d theta by dx by d theta, clear? So dy by d theta means what? A cos theta upon minus a sin theta. So a cancel out, minus cot theta is the derivative of y with respect to x, means what? Dy by dx. Clear है? आगे चलिए, बहुत इजी क्वेश्चंस आते हैं बच्चों, आप लोग एकदम से बहुत ही रिलैक्स रहिए, बहुत ही आसान क्वेश्चंस आते हैं। ये देखिए अगला है, prove that function f from N to N defined by f x equal to two x is one one but not onto, one one but not onto. इसको आपको वन वन चेक करना है। चलिए वन वन चेक कर लेते हैं। वन वन की क्या कंसेप्ट है? वन वन कंसेप्ट है कि f x one is equal to f x two अगर है तो x one is equal to x two आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से चलिए, so f x one is equal to f x two ले लीजिए, ये आएगा क्या आपका two x one is equal to two x two giving us x one is equal to what, x two. ये आपका वन वन हो गया, क्लियर। आंटो चेक कर लीजिए। देखिए आंटो केस में क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि डोमेन रेंज इक्वल टू क्या होता है कोडोमेन, बट कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, फंक्शन के नेचर पे भी डिपेंड करता है। अब इसे ये क्वेश्चन तुम्हारा है टू एक्स, तो इसका एक और मेथड है y is equal to f x से हम x को निकाल लेते हैं, ये सेकेंड मेथड है। X इक्वल टू क्या आएगा, y बाई टू, और y क्या है, कोडोमेन का एलिमेंट है, और कोडोमेन कितना है, नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर मान लो हमने वन लिया तो ये क्या आ गया, वन बाई टू, और वन बाई टू जो है वो डोमेन में बिलोंग नहीं कर रहा है क्योंकि one by two rational number है, जबकि जो x है वो क्या है, डोमेन का एलिमेंट है, n मतलब नेचुरल नंबर आना चाहिए था, लेकिन ये नेचुरल नंबर नहीं आया, तो इसलिए ये नॉट ऑन्टो हो गया। क्या हो गया है, नॉट ऑन्टो। तो ये आपका प्रूफ हो गया कि ये फंक्शन जो है f x equal to two x क्या है, ये क्या है, ये वन वन तो है लेकिन ये ऑन्टो नहीं है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फटाफट। एकदम ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में भी आप लोग एकदम धारदार सवाल लगाइए, एकदम डरिए मत, बहुत इजी पेपर आता है, ठीक है ना। ये देखिए आप, P A is equal to seven by three, P B is equal to nine by thirteen, P A intersection B is equal to four by thirteen, so find P A by B, right. तो probability of A by B, ये आपको पता है, ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का टॉपिक है, ठीक है ना। तो आपको पता है कि पी ए बाई बी क्या होता है, as you know everybody, P A intersection B by P B, है ना, and P A intersection B is what, four by thirteen, और P B means what, nine by thirteen, so cancel out हो गया, सो फोर बाई क्या हो गया, नाइन। अब एक बड़ी बात, इंटरेस्टिंग बात है कि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ऑफ ए का यूज नहीं हुआ, तो इसमें घबराने कोई जरूरत नहीं है। बहुत सारे ऐसे डाटा होते हैं जिनको जानबूझ के वहाँ पे मैनिपुलेट किया जाता है कि आप कंफ्यूजन में आए, कंफ्यूजन कोई जरूरत नहीं है। This is your solution, right. Now next question is, next question is if A is equal to vector A is equal to, आपका वेक्टर ए दिया हुआ है I minus five seven J plus seven K and B is equal to this much, find mod of A cross B, find mod of क्या, ए क्रॉस बी, ठीक है ना। तो अब आपको पता है सबसे पहले आप क्या निकालोगे, first of all you find the value of A cross B. So everybody know A cross B is what, the value of the such determinant I J K, this is what, one minus seven seven, this is three minus two two. ये आपका कोई something I something J something K आएगा और इसका मॉड निकाल लेना आप। मॉड क्या होता है, अंडर रूट, सपोज मान लो ये A I B J C K type का आ गया, तो under root A square plus B square plus C square से आप इसका सोल्यूशन निकाल लेना। एकदम आपके लिए तो एकदम चुटकियों का काम है, है कि नहीं? गुड, चलिए आगे बढ़ते चलिए। डी पार्ट खत्म हो गया है, ऐसे ही आपको बोर्ड एग्जाम में ही भागना है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए आगे हम लोग फटाफट, ठीक है ना। ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ देखिए इसमें क्या करना है, ये आपका देखिए तीन रो और एक कॉलम, क्या कि ये मैट्रिक्स है, मतलब थ्री क्रॉस वन है, ये क्या है, एक रो और क्या तीन कॉलम की है, तो इसका कॉलम इसका रो मिल रहा है, इसलिए इसका जो मल्टीप्लिकेशन डियर स्टूडेंट मिलेगा वो थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का मिलेगा, आप सब जानते हैं। और आराम से आप रो बाई कॉलम मेथड से इसका आप मल्टीप्लिकेशन कर लेना, आंसर आपके सामने है, थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स आएगी, वो चेक कर सकते हैं आप, राइट। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सब ऑपरेटिंग क्वेश्चंस हैं, बड़े इजी हो जाएंगे। हम्म, ये आई एम सॉरी, ये पूछा, हाँ ठीक है, ये पूछा था कि ये B transpose equal to B transpose A transpose, तो ठीक है, तो अब आप ए बी निकाल लोगे, थ्री का थ्री मैट्रिक्स आएगा, और उसके बाद ए बी ट्रांसपोज निकाल देना, रो और कॉलम को आपस में इंटरचेंज कर देना, ठीक है। उसके बाद क्या करना, ए बी ट्रांसपोज निकाल लेना और ए ट्रांसपोज निकाल लेना। क्या करते हो ट्रांसपोज के आप क्या करते हो, रो और कॉलम को इंटरचेंज कर देते हो। फिर उसके बाद क्या करना, ये ये प्री मल्टीप्लायर क्या है, बी कॉम बी जो है आपका ये डैश है, ठीक है, और यहाँ क्या है ए डैश है, तो प्री मल्टीप्लायर बी डैश रखना, मतलब ट्रांसपोज ऑफ बी और ये ट्रांसपोज ऑफ ए, इसको मल्टीप्लाई करना, ये भी थ्री का थ्री मैट्रिक्स आएगी, और जो कि इस मैट्रिक्स का जो मल्टीप्लिकेशन आप करोगे वो ठीक इसके एग्जैक्टली इक्वल आएगी। आप इसको कर सकते हो और बड़े आसानी से इवेल्युएट हो जाएगा। कैलकुलेटिंग पार्ट है, नो प्रॉब्लम एट ऑल, ठीक है ना। आगे आइए, बी पार्ट देखिए, find the general solution of the differential equation this much. ये आपका डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन चाह रहा है, तो ये तुम्हें पता है ना ये क्या है, ये तो वेरिएबल सेपरेबल है, क्या है, वेरिएबल सेपरेबल है। तो कुल मिलाकर के आप कह सकते हो कि डी वाई, इसको वाई फैमिली इधर ला दो, by one plus y square is equal to d x by one plus x square. अब आप इसको इंटीग्रेट कर दो, this is what tan inverse y is equal to tan inverse x. अब यहाँ पे बच्चे क्या करते हैं, प्लस कांस्टेंट सी रख देते हैं, बात सही है, कोई दिक्कत नहीं है, पर जैसा मैंने देखा कि बच्चों ये इनवर्स फंक्शन का क्वेश्चन है तो मैंने tan इनवर्स सी लिख दिया। अब tan inverse y minus tan inverse x, हालांकि आपका आंसर यहाँ पर सही हो गया, is equal to tan inverse क्या सी, और सॉल्व कर लीजिए। अब tan inverse x plus tan inverse y क्या आएगा, tan इनवर्स माइनस में है, x minus y by one plus x y is equal to tan inverse c, यहाँ से आएगा y minus x is equal to c of one plus x y. So this is the final answer after better computation, but if you would like then this is the final solution here, right? Okay, next question, चलिए बढ़ते चलिए।
ओके, ये आपका रहा C part. If x equal to a theta plus sine theta and y is equal to a one minus cos theta, find d y by d theta. Clear है? Find d y by d theta. वो लास्ट टाइप का क्वेश्चन है जिसे मैंने आपको बताया था। तो सबसे पहले d x by d theta निकालेंगे फटाफट, ए आएगा, थीटा के रिस्पेक्ट में है तो इसका वन हो गया, इसका क्या हो गया जी, कॉस थीटा। यहाँ पे आएंगे d y by d theta निकालेंगे फटाफट, क्या आएगा, a zero minus sine theta minus minus plus what, sine theta, giving you what, a sine theta. So now dy by dx is equal to dy by d theta means a sin theta और divided by what, a one plus cos theta. ये आपका आंसर हो गया। बट आप चाहो तो इसको ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन है तो इसको आप इजीली हाफ एंगल ब्रेक कर लो, twice sine theta by two cos of theta by two by one plus cos theta means what, two cos square theta by two minus one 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 cancel out, two two cancel out, cos theta cos theta cancel out, giving you final answer is what, tan theta by two. Clear? आप देख सकते हैं एकदम आप बहुत ही इजी तरीके से क्वेश्चन लगा रहे हैं। क्वेश्चन बड़े इजी होते हैं, बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ही अच्छे होते हैं, बस फॉर्मुलेशंस क्लियर हो, थोड़ा कंसेप्ट में दिक्कत ना हो, बस आराम से आप सारे क्वेश्चंस कर जाएंगे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या इस पे आता है आपके स्क्रीन पे, ये देखिए, आ, ये रहा आपका सी पार्ट जो है, find the value of, find the value of integral, find the value of integral this much, ठीक है ना। चलिए, तो ये आपका इंटीग्रल है। आप क्वेश्चन देखते ही आप मेरा स्टूडेंट जान गया होगा कि ये जो इंटीग्रल है ना बच्चों, ये सिंपल सा बाई सब्स्टिट्यूशन का इंटीग्रेशन है, क्योंकि आप tan इनवर्स एक्स को जैसे ही सब्स्टिट्यूट करोगे क्या t, so after differentiation one by one plus x square d x equal to d t, so this is e power t and d t. E power t means e power t plus constant और t means what, tan inverse t, tan inverse x sorry. So final answer is what, e power tan inverse x plus constant. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए फटाफट। ओके, बढ़ जाइए आगे, क्वेश्चन नंबर फोर पे आइए बच्चों। ये आपको देखिए, prove that f x equal to mod x minus five is not differentiable at x equal to two, ठीक है। तो आप क्या करना है बच्चों, ये बताना है कि यह function x equal mod x minus five x over five पे अवकलनीय नहीं है, डिफरेंशिएबल नहीं है। इसका सबसे बेस्ट तरीका होता है बच्चों, जो सिंपल तरीका है, पहले आप मॉड एक्स माइनस फाइव को डिफाइन कर लो प्यार से। ये पॉजिटिव वैल्यू देगा जब एक्स की वैल्यू फाइव से बड़ी या बराबर होगी, और माइनस एक्स माइनस फाइव होगा जब एक्स की वैल्यू फाइव से क्या होगी, छोटी। ये डिफाइन कर लेंगे किससे, by using the property mod function की प्रॉपर्टी से।
इसका क्रिटिकल पॉइंट क्या होगा, फाइव होगा। अच्छा, अब इसमें जो बेस्ट तरीका होता है, इसमें आर एच डी निकालते हैं। ये मैंने बच्चों बहुत सिंपल तरीका निकलवाया है, बाकी तो वो बहुत बड़ा वाला फॉर्मुलेशन होता है कि limit h tending to zero f S C plus h minus f c upon h R H D के लिए, और एल एच डी के लिए limit h tending to zero f c minus h minus f c by minus h. एक लॉन्ग प्रोसेस होता है। मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा मेथड लेके आया हूँ। फंक्शन को डिफाइन कर लेंगे, फाइव पे था तो फाइव से ग्रेटर पे पॉजिटिव और लेस पे निगेटिव। अब क्या करते हैं, आर एच डी के लिए क्या करेंगे कि जो ग्रेटर वाला है उसको लेते हैं, ये इसके लिए फंक्शन क्या हो गया, ये हो गया एक्स माइनस फाइव। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो ये क्या आएगा वन माइनस जीरो, ये हमारी आर एच डी आ गई, वन आ गई। एल एच डी की बात कर लें, एल एच डी के लिए हमारा फंक्शन कौन सा होगा बच्चों, छोटा वाला होगा ना, माइनस एक्स माइनस फाइव। इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो मिलेगा क्या, माइनस और ये क्या वन माइनस जीरो, तो मतलब माइनस वन आ गया। R H D one, L H D minus one. Everybody know R H D not equal to L H D, ये आ रहा है यहाँ पे। So therefore f x is mod f x is what, mod x minus five is not differentiable at x equal to five. ये मेथड बहुत ही बेहतर है और दो लाइन में हो जा रहा है। बाकी जो इसका क्लासिकल मेथड है एज you know बहुत सारा लॉन्ग है और उसमें दिक्कतें आएंगी, इसी को अडॉप्ट करना ऐसे, ठीक है। चलें, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, अगला क्या है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा find the value of integral mod. देखो मॉड फंक्शन पे दो क्वेश्चन आ गया और मैंने देखा है बोर्ड एग्जाम में 90% बच्चे मॉड फंक्शन के क्वेश्चन नहीं करते हैं। उनको लगता है कि जैसे बहुत बड़ी मैथमेटिक्स की आत्मा सता रही है उनको, ऐसा कुछ नहीं होता है, इतना सिंपल है। देखो मॉड फंक्शन का डिफरेंशिएबिलिटी आपने चुटकियों में किया हुआ है, क्लियर है। आइए अब मॉड फंक्शन के लिए इसमें क्या करते हैं, पहले इसको जीरो करा करके देखते हैं कि ग्राफ ब्रेक कहाँ हो रहा है। एक्स इक्वल टू थ्री पे ब्रेक हो रहा है। आप ग्राफ देखना चाहेंगे तो इसका ग्राफ ऐसे बनेगा, ये देखिए थ्री गामा जीरो पे ब्रेक कर रहा है, क्लियर, वी शेप का ग्राफ होता है इसका। खैर तो अब दो से सात है तो पहले दो से कहाँ जाएंगे, तीन पे जाएंगे, और फिर तीन से कहाँ जाएंगे, सात पे। इसको प्रॉपर्टी नंबर दो से ब्रेक कर लेंगे डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी से, right. A to B f x d x equal to a to c plus c to b, clear है। अब यहाँ पे क्या करना है कि देखते हैं कि इसमें कौन सा पॉजिटिव आएगा कौन सा निगेटिव। तो इसके लिए मैं बच्चों आपको बहुत ही सिंपल तरीका बता रहा हूँ। देखो क्या है कि दो, अब ये दो और तीन के बीच में कोई वैल्यू ले लो। अब 2.5 ले लिया, ये ले लिया 2.5, अब मॉड के अंदर रखो 2.5 में जब माइनस थ्री थ्री को सब्सट्रैक्ट कराओगे तो निगेटिव में वैल्यू आएगी, क्या आएगी, निगेटिव में, इसलिए यहाँ पे आएगा आपका माइनस एक्स माइनस थ्री। अब तीन और सात में थ्री और सेवन के बीच में कोई वैल्यू ले लो, मान लो फोर ले लिया तो फोर माइनस थ्री क्या है, पॉजिटिव आया, तो पॉजिटिव वैल्यू मतलब पूरा आएगा, बस हो गया। इसको बच्चों इंटीग्रेट कर देना, हमारा आपका आंसर आपको निकल जाएगा। क्लियर है, एकदम सिंपल तरीके से। मॉड फंक्शन क्वेश्चन बहुत ही सिंपल तरीके से किया कीजिए आप लोग, ठीक है ना, ठीक है ना, ओके। चलिए तो अब ये स्थिति है, Something written save first delete. Okay बच्चों जरा वेट करिए कुछ, there are some technical error, just wait. Engineer साहब आने आ रहे हैं आ, बहुत जल्द, जस्ट वेट। ओके स्टूडेंट्स सब देखिए आ गए। ओके चलिए, हाँ, आगे बढ़ाना, ठीक। ओके स्टूडेंट्स आगे आइए। चलिए, find the angle between the lines, find the angle between the lines this much. बहुत लार्ज हो जा रहा है। ओके चलिए, ये क्वेश्चन है बच्चों कि इसके एक थ्री डायमेंशन का क्वेश्चन है और इसने बोला है कि ये कार्टिशियन फॉर्म की लाइन है और इसका भी इसका एंगल निकालना है आपको, ठीक है ना। चलिए इसमें बच्चों क्या करना है कि ये हमारी लाइन जो है ना वो स्टैंडर्ड फॉर्म की है और x minus x one by A is equal to y minus y one by B is equal to z minus z one by C, इस टाइप की लाइन है, ठीक है ना। ओके तो हम इसको वेक्टर ट्रीटमेंट से करेंगे और क्या फॉल्ट है इसमें, कैंसिल कर देंगे क्या, पूरा पूरा खराब हो जा रहा है ना भाई, समझ रहे नहीं समझ रहे, इससे मतलब नहीं पाएगा ना मतलब। चलिए आपको पता है क्या होता है कि cos theta is equal to होता है B one dot B two by mod B one mod B two, clear है। अब यहाँ बी वन ये है, यहाँ देखिए इसमें पासिंग पॉइंट से कोई लेना देना नहीं है। क्या है भाई, थ्री आई प्लस क्या five j plus four k, B one हो गया है। डॉट बी टू हमारा क्या है, इधर आई क्या है, ये देखिए प्लस जे का है प्लस टू के का है, बाई मॉड बी मतलब क्या, under root nine plus twenty five plus sixteen, under root one plus one plus four हो गया। थीटा की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी आराम से। मतलब ये जो है ना बी वन वेक्टर यहाँ से आता है, यहाँ से ऐसे पासिंग पॉइंट से मतलब नहीं होता है, ऐसे यहाँ से निकल जाएगा। सिंपल सॉल्व कर लीजिएगा, हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे। By graphical method solve L P P problems. ठीक है, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम हमको सॉल्व करनी है। ये देखिए, ये हमारी प्रॉब्लम्स है। ठीक है, तो इसमें आपको बहुत ही सिंपल तरीके से काम करना है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पहली बात तो हम लोग ये चेक करेंगे कि हमारा एक्सिस पे पॉइंट जो है वो कहाँ पे कट कर रहा है। ठीक है, तो पहली बात यहाँ देखिए, पहले इसको करस्पॉन्डिंग इक्वेशन बनाइएगा आप, x plus y equal to fifty. तो यहाँ से आप सॉल्व करोगे, x की वैल्यू जो जीरो रखोगे तो y क्या आएगा, फिफ्टी आएगा, और y की वैल्यू जीरो रखोगे तो x क्या आएगा, फिफ्टी आएगा। यहाँ से आ गया, इससे आ गया पॉइंट। यहाँ देखिए, जब आपको करस्पॉन्डिंग इक्वेशन आप बनाओगे, x को जीरो रखोगे तो y क्या आएगा, नाइन्टी आएगा, तो कुल मिलाकर क्या आएगा, जीरो नाइन्टी आएगा। और जब y zero रखोगे तो यहाँ पे x क्या आएगा, थर्टी आएगा। तो ये दो पॉइंट आ गए, इसको प्लाट कर लेते हैं। ये देखिए, फटाफट प्लाट करिए। जीरो, ये फिफ्टी जीरो यहाँ आया, फिफ्टी जीरो यहाँ पे आएगा, और जीरो फिफ्टी मान लीजिए यहाँ पे आ गया ग्राफ पे। ठीक है ना भाई, इसको आप मिला दो। अच्छा, जीरो नाइन्टी यहाँ आएगा, जीरो नाइन्टी यहाँ पे आएगा, और थर्टी जीरो यहाँ पे आएगा। ठीक है जी, और इसको आप यहाँ पे ये मिला दीजिए। फिर आप देख रहे हो कि दोनों में जो है वो इनइक्वलिटी कैसी है, लेस देन जीरो है, मतलब क्या होगा, लोअर पार्ट होगा, क्योंकि ओरिजिन इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो हमारा जो फिजिबल रीजन होगा वो ये होगा। अब प्रॉब्लम क्या है, मेरे पास पॉइंट आ गया, एक पॉइंट, दो पॉइंट और क्या तीन पॉइंट। ये चौथा वाला पॉइंट जो आएगा ना बच्चों, ये दोनों इक्वेशन को यहाँ पे इक्वल करके, इसको भी इक्वल करके दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लोगे तो ये पॉइंट आएगा, ये आएगा। अब हमारा क्या बोला है भाई, क्या बोला है, क्या बोला है, बोला है इसको मैक्सिमाइज करना, maximum value z equal to four x plus y है, क्या है, चलिए तो पहले हम इस पे निकालेंगे, जीरो जीरो पे क्या आएगा, जीरो प्लस जीरो मतलब जीरो आएगा। थर्टी जीरो पे निकालेंगे, इस पे निकालेंगे, इस पे निकालेंगे, इस पे निकालेंगे, सॉरी ये तो आउटसाइड द रीजन है, तो थर्टी जीरो निकालेंगे और जीरो फिफ्टी निकालेंगे, और ये पॉइंट जो सॉल्व करके दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके जो पॉइंट आएगा उस पर निकालेंगे। इसमें जो मैक्सिमम वैल्यू आएगा, जो भी मैक्सिमम वैल्यू आएगा, आपके पास जो कॉर्नर पॉइंट आए हैं वो एक, दो, तीन और चार, there are four corner point, चारों में वैल्यू रखोगे एक्स वाई की, जो मैक्सिमम वैल्यू देगा वही हमारा मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट। तो लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम बहुत ईजी होती है, बस आप लोग इसको आराम से करते रहिए, बहुत सिंपल होता है। ठीक है ना।
अब आइए इधर, find the shortest distance between lines, माने लघुत्तम दूरी, दो रेखाओं के बीच की लघुत्तम दूरी कैसे निकालते हैं। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है, बच्चे इसको पता नहीं क्यों बना लेते हैं कि अरे नहीं बड़ा कठिन क्वेश्चन है। देखिए सब फार्मूला अगर अच्छे से आप याद करिए फिर आपकी सारी समस्या हल हो जाएगी। फार्मूला आपको नहीं याद होगा तो आप क्या करेंगे, फार्मूला एक समझो कि मैथमेटिक्स में फार्मूलाज होते हैं, एक तरह से बुलेट्स होती हैं। आप सोने की बंदूक लिए हैं उसका कोई महत्व नहीं है, क्योंकि आपके पास बुलेट नहीं है तो चला आप कैसे वार करेंगे। जैसे हमारे आर्मी में होते हैं तो हमारा जब युद्ध छिड़ता है तो आप बहुत अच्छी बंदूक लिए हैं, कोई मतलब नहीं है। तो मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा, फार्मूलाज को क्लियर कंसेप्ट में रखिए तो एक भी क्वेश्चन आप फंसने वाला नहीं है। फार्मूलाज की लिस्ट लिख करके प्रैक्टिस कीजिए, तभी आपका कुछ होने वाला है, अदरवाइज फिर आप बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो लिख के प्रैक्टिस कीजिए। चलिए ये रहा हमारा। तो यहाँ पे क्या है बच्चों, बी वन क्या है, देखिए बी वन क्या है, देखो seven I minus six J plus K, ठीक है ना। बी टू क्या है, बी टू हमारा क्या है जी, I minus two J plus K. A one क्या है, ए वन ही होता है आपका। स्टैंडर्ड लाइन क्या होती है, X minus X one upon A is equal to Y minus Y one upon B. तो ये minus I minus I minus J और माइनस के हो जाएगा। I think you understand what I am saying. A two क्या आएगा हमारा, three I plus five J है ना, प्लस क्या सेवन के। अब हो गया आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होता है बच्चों, A two minus A one dot B one cross B two upon mod B one cross B two का होल मॉड। आप ए टू में ए वन सब्सट्रैक्ट कर लोगे, B one cross B two निकाल ही लोगे, दोनों का डॉट निकाल लोगे, फिर B one cross B two निकला रहेगा उसका मॉड निकाल लोगे। बाहर भी एक मॉड लगा है इसलिए कि बाई चांस नेगेटिव वैल्यू आ गई तो length can not be negative, therefore mod symbol here introduce, right, positive value. Clear है? चलिए हो जाएगा बच्चों, वेरी गुड। प्रैक्टिस करिए इसकी बढ़िया से लिख करके, है ना। हाँ मेरे साथ आप लोग, इसे मैं बता रहा हूँ, आप लोग क्वेश्चन करिएगा घर में आराम से। ये देखिए, if sine if if y is equal to sine inverse x, prove that this much, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब है क्या, पहले बात तो आप d y by d x निकालो फटाफट, one by under root one minus x square. फिर आप क्या करो कि ये प्रूव करना है इसको, तो सेकेंड डेरिवेटिव निकाल लो। क्या निकाल लो, सेकेंड डेरिवेटिव। तो अंश अपान हर कोशेंट रूल से क्या, हर का स्क्वायर, ये देखिए हर डी बाई डी एक्स अंश माइनस अंश ये देखिए ना, हर के स्क्वायर हो गया, हर मतलब numerator d by d x अंश माइनस अंश और डी बाई डी एक्स हर, इसको सॉल्व कर लोगे कुछ आएगा, फिर आप ये ऐसे रहेगा, यहाँ पे सेकेंड डेरिवेटिव जो आएगा उसको सब्स्टिट्यूट करो, d y by d x ये आया हुआ है, क्वेश्चन वन सपोज कर दो, ये सपोज टू कर दो। आप जैसे ही सेकेंड डेरिवेटिव मतलब d two y by d x two और d y by d x को रखोगे, ये अपना आप रिजल्ट दे देगा, जीरो पे रिजल्ट आपका आ जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत की बात नहीं है माय डियर स्टूडेंट्स, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़िए, एकदम फास्ट चलिए, फास्ट चलिए, करना आपको है क्वेश्चन, ये तो आपने साल में पढ़ाई किया हुआ है। तो ये हमारा देखिए एक solve the differential equation y d x minus x plus two y square d y equal to zero, ये क्वेश्चन आपका है। क्लियर है भाई? ये कुछ प्रॉब्लम्स अगेन क्या हो गया, आइए सर, चलिए। तो ये बच्चों है और आ, आ, ये आपका है वाई डी, ये इसको इरेज करिए, पास पूरा सिस्टम खराब हो गया, इसको हटाएंगे तब तो होगा। चलिए हाँ, तो बच्चों ये देखिए डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन के सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले आप एक काम किया करिए कि आपको आ, इससे हमेशा सबसे पहले आप d y by d x को इवेल्युएट किया करिए। पहला काम किया करिए कि d y by d x से इवेल्युएट किया करिए। ये लिए मैं यहाँ पहुँच गया। अब आपको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन दो हैं, एक एक्स में लीनियर होती है इस टाइप की और एक वाई में लीनियर होती है इस टाइप की। Dy by dx plus py is equal to q, where p and q are the function of x, and dx by dy plus px is equal to q, where p and q are function of y. ये ये बनने वाला है किसमें, y में, क्योंकि x में बन नहीं पा रहा, आप देख रहे हो। इसको आप पलट दीजिए, फिर यहाँ से आएगा dx by dy अब प्लस पी एक्स चाहिए तो x वाला इधर लाओ, तो minus one by y x equal to two y square by y, मतलब है टू वाई। क्लियर है? तो इसमें क्या आएगा, पी इक्वल टू क्या आएगा, माइनस वन बाई वाई आएगा। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे हम लोग, e power p d y minus one by y d y, मतलब क्या होएगा, e power minus log y या e power log y inverse, और e power log x x होता है तो वाई इनवर्स इसका क्या आ गया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। अब सोल्यूशन क्या होता है, x into I F, मतलब y inverse is equal to I F, I F into Q. Q कितना है आपका, क्यू आपका कितना भाई, टू आई है, यस टू आई है। वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, x by y is equal to two, यहाँ पे डी वाई ऑपरेटर है तो वन का इंटीग्रल वाई प्लस सी। ये हमारा आपका सोल्यूशन ऑफ दिस। अब वो एग्जाम में क्वेश्चन आपको ये नहीं कहेगा कि आपको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है ना, वो, वो आपका इसकी कोई बात है ही नहीं, ठीक है ना। तो वो आपसे सीधे बोलेगा कि आप सॉल्यूशन निकालो, तो आप जान जाएंगे कि ये कैसा डिफरेंशियल इक्वेशन है, लीनियर है कि होमोजीनियस है कि वेरिएबल है, वो देखते ही आपको पता लग जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे, ये रहा आपका y is equal to sine x की पावर कॉस एक्स प्लस x की पावर एक्स, क्लियर है। तो बच्चों इसमें क्या होता है कि ये दो फंक्शन सामने हैं, ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं इसमें लॉगरिथम लेना शुरू कर देते हैं, सीधे लॉग ले लेते हैं और क्वेश्चन गलत आता है। देखिए जब वेरिएबल की पावर वेरिएबल होता है ना, वेरिएबल की पावर वेरिएबल होता है, तब आप जो है क्या करते हो कि वहाँ पे लॉग लिया जाता है। लेकिन दिक्कत क्या है कि इसमें आप नहीं ले पाओगे क्योंकि बीच में प्लस का साइन है, प्लस का साइन हो या माइनस का साइन हो, तो उसमें क्या होता है कि लॉगरिथम आप नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि log m plus n not equal to log m plus log n, ठीक है ना। तो ये देखिए log m plus n not equal to log m plus क्या log n, इसलिए यहाँ पे आपको log न लेकर के y is equal to u, इसको u v method कहते हैं, u v ले लो और फिर डिफ्रेंशिएट कर दो, ये हो जाएगा d u by d x और प्लस क्या बच्चों d v by d x हो गया। इसको सपोज ए कह दो। अब यहाँ से u को अलग उठाओ, u is equal to sine x की पावर क्या कॉस एक्स। अब अब log low, log u is equal to log लोगे तो कॉस एक्स बाहर आएगा और log sin x, अब ये फर्स्ट हो जाएगा, ये क्या आएगा सेकंड हो जाएगा, और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा log u का वन बाई you है ना, और d u by d x is equal to first second से कर लेंगे इसको आराम से, फर्स्ट सेकंड प्रोडक्ट रूल से कर लेंगे, तो कुल मिलाकर यहाँ से d u by d x आ जाएगा। Similarly d v by d x भी आएगा, उसको उठा करके यहाँ पे आप इक्वेशन ए में रख देंगे तो आपको finally d y by d x मिल जाएगा। पर बच्चे गलती क्या करते हैं कि वो तुरंत लॉग ले लेते हैं, वो गलत है। अगर सिंगल फंक्शन होगा ये तब आप लॉग लेंगे, राइट, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the value of integral zero to pi x d, very important question for board examination. और इसमें क्या होता है कि प्रॉपर्टी आपको लगी है, प्रॉपर्टी आपकी जो प्रॉपर्टी आपकी है ना four zero to a F x d x equal to zero to a f of a minus x, f of a minus x, उसको लगाएंगे। और उसके बाद एक प्रॉपर्टी और है zero to two a f x d x equal to two times zero to a f x d x if f two a minus x equal to what f x. तो ये दो प्रॉपर्टियों का यूज होकर के क्वेश्चन आएगा और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप पहली प्रॉपर्टी पी फोर लगाएंगे, फिर बाद में बीच में इंटरमीडिएट स्टेप में इसको लगा देंगे, आएगा। वैसे भी मोस्ट ऑफ द बुक्स में ये शॉर्ट एग्जांपल है, जरूर कर लीजिएगा। Very important question for your board examination, right. Next question, question number six है आपका, ये देखिए, if x, if x one plus y plus y one root one zero, ये आपका डेरिवेटिव को निकालना है, इसकी वैल्यू प्रूव करना है। ये बहुत ही बेहतरीन सवाल है और इसको एक बच्चा करता है, सौ नहीं हजार बच्चों में से एक बच्चा करता है, इसमें कोई है नहीं बच्चों। देखिए थोड़ा सा इसको सॉल्व करिए तो x one plus y root equal to minus y root one plus x, ठीक है ना। स्क्वायर कर दिए, स्क्वायर करने तो क्या आएगा, x square one plus y equal to y square one plus x, x square plus x square y minus y square minus y square x equal to zero. यहाँ से आएगा x square minus y square plus x y common लेंगे, यहाँ आएगा x minus y equal to zero. Overall x minus y common ले लेंगे तो यहाँ एक्स प्लस वाई आएगा और प्लस एक्स वाई आएगा, इक्वल टू जीरो आएगा। अब एक्स माइनस वाई जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एक्स माइनस वाई जीरो हो जाएगा तो एक्स इक्वल टू बच्चों क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। और एक्स इक्वल टू वाई यहाँ रखोगे, सारे टर्म पॉजिटिव हैं, इक्वेशन सेटिस्फाइड होने वाली नहीं है, इसलिए संभव नहीं है। इसलिए इसका जो सेकंड प्रोडक्ट है x plus y plus x y equal to zero, so x plus यहाँ पे वाई कॉमन ले लोगे आप, तो one plus x equal to zero, this gives you y equal to minus x by one plus x. अब आप यहाँ पे क्वोशेंट रूल अनसेपरेटेड हवा लगाओगे, ये सीधे आपको आंसर दे देगा। देखो आंसर दिख भी रहा है, हर का स्क्वायर करोगे ना आगे तो ये देखो आ रहा है। क्लियर? बहुत ही जेंटल क्वेश्चन है, जेंटल जैसे आप लोग हैं ना, सबका डालेंगे, टेंशन नहीं है। ओके ठीक है, आगे देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, prove that tan inverse this is equal to this much. Question देखने में तो इतना खतरनाक है कि क्वेश्चन पेपर में आएगा तो पढ़ोगे ही नहीं।
नहीं, लेकिन बहुत ही रईस क्वेश्चन है, रूट क्वेश्चन है, ट्रिग्नोमेट्रिक है। X equal to cos two theta ले लिया फटाफट, देखिए one plus cos two theta निकाला, one plus cos two theta का फार्मूला टू का स्क्वायर थीटा माइनस वन, ये निकल के आया रूट टू कॉस थीटा, ये आ गया। Similarly under root one minus x क्या आएगा, रूट टू साइन थीटा, उसमें हम लोग साइन वाला लगा देंगे। अब आप यहाँ रखेंगे, रखेंगे सॉल्व करेंगे, देखिए टेन इनवर्स और रूट टू कॉमन ले सकते हो आप, क्या आएगा cos theta minus sine theta upon root two common आएगा, cos theta plus sine theta, ये कैंसिल हो जाएगा टेन इनवर्स, और इसमें कॉस का डिवाइड कर दोगे तो one minus tan theta upon क्या आएगा, वन प्लस क्या आएगा टेन थीटा। ये आपका फार्मूला बन रहा है tan pi by four minus theta, को मिला करके क्या मिला pi by four minus theta, pi by four minus theta यहाँ से ले लो, two theta is equal to cos inverse x, theta is equal to one by two cos inverse x, one by two क्या कॉस इनवर्स एक्स। ये हमने सिंप्लीफाई कर दिया, ठीक है ना। उसके बाद हो तो गया, सिंप्लीफाई क्या किया, हो गया जी, सोल्यूशन आ गया भाई, देख लिए सिंपल। चलिए बहुत सिंपल सवाल होते हैं भाई, देखते चलिए आप, दिक्कत नहीं है। ये देखिए एक स्टैंडर्ड इंटीग्रल है, इंटीग्रल आता है बच्चे परेशान हो जाते हैं फर्जी में, बताइए क्या रखा है इसमें भाई, ये है। चलिए तो जब कभी किसी इंटीग्रल में माइनस होता है तो थोड़ा सा दिमाग लगा करके पहले माइनस को कॉमन लो फटाफट, एक्स स्क्वायर प्लस क्या टू एक्स, ये रहा माइनस थ्री। अब इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाओ, पूर्ण वर्ग बनाओ। क्या रूल है, एक्स के गुणांक का आधा का वर्ग, तो एक्स का गुणांक दो है, इसका आधा भाई बाई टू कर दिए वन आएगा, एक जोड़ दिया और एक क्या कर दिया घटा दिया, ठीक है ना। क्या आएगा ये माइनस, ये देखिए यहाँ से एक्स प्लस वन का स्क्वायर हो गया और क्या होएगा, और माइनस थ्री माइनस फोर मतलब क्या टू का स्क्वायर। अभी बाहर जो माइनस इसको यहाँ पे एडजस्ट कर दो, टू स्क्वायर माइनस क्या एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। ये फार्मूला बन जाएगा इंटीग्रल अंडर रूट क्या ए स्क्वायर माइनस क्या एक्स स्क्वायर का। क्या होता है याद है ना, x by two under root a square minus x square है ना, plus a square by two sine inverse x by a, लगा देना सीधे, फाइनल आंसर आपको मिल जाएगा। सब तीन तीन चार चार लाइन के सवाल हैं, आपको पाँच पाँच नंबर दे रही हैं, है कि नहीं। चलिए भैया कंप्यूटर महोदय आगे चलिए। ओके ये देखिए बहुत प्यारा सवाल है आपके सामने, इंटीग्रल डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी पे सवाल है, डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी पे आपको एक प्रॉपर्टी याद होगी, integral a to b f x d x equal to integral a to b f of a plus b minus x. यहाँ पे पाई बाई सिक्स ए है, बी है pi by three minus x, करिए जरा थोड़ा सा एलसीएम सिक्स आएगा, Pi plus sorry pi plus क्या टू पाई है ना, ए प्लस बी माइनस और ये है, ये इसमें लीजिए आप, तो थ्री पाई कितना आएगा, माइनस एक्स अलग करिए, क्या आएगा, तो थ्री पाई बाई मतलब pi by two minus x क्या आएगा भाई, three pi by six pi by two minus x, तो एक्स के स्थान पे क्या रखिए आप, pi by two minus x, तो बस हो गया। अब ये हो जाएगा, यहाँ पर रखेंगे थोड़ा सा इसको बदल लीजिएगा, इसको बदल लीजिएगा one plus root sine by root cos कर दीजिएगा, तो ये बन जाएगा आपका क्या, root cos upon root sine plus क्या रूट कॉस, और जहाँ पे एक्स है वहाँ पे क्या रखोगे आप, pi by two minus x, right. तो आप इस तरह से प्रॉपर्टी से इजीली तरीके से इस क्वेश्चन को आप लगा सकते हो। और इसका एक जो शॉर्ट, इसका अगर आंसर की बात करें तो इसकी <coughs> शॉर्ट ट्रिक है b minus a by two, pi by six minus pi by ये ए टू बी है ना, हाँ, तो पाई बाई थ्री माइनस क्या पाई बाई सिक्स, ठीक है, b minus a by two है जी, हाँ, बाई क्या टू, एलसीएम आप क्या लेंगे, सिक्स लेंगे, तो क्या आएगा टू पाई माइनस पाई है ना बाई टू, तो two pi minus pi, pi by twelve. तो आप देखेंगे तो अगर इसको आंसर को सीधे क्लिक करना है तो पाई बाई ट्वेल्व इसका आंसर आएगा विदाउट सॉल्विंग, ठीक है ना। चलिए आगे नेक्स्ट है, f from Q to Q f x equal to four x, then prove that f x is one one onto. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो वन वन के लिए क्या तरीका है, f x one is equal to f x two लेके चलते हैं बच्चों, और क्या दिखाते हैं, x one is equal to x two दिखाते हैं। ये देखिए, ठीक है, तो x one equal to x two यहाँ से आ जाएगा। अब ऑन टू के लिए क्या करते हैं, y is equal to f x लेते हैं और यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालते हैं, y plus four by three. अब तुम देखो y की वैल्यू तुम q ले लो, रेशनल नंबर है ना q, कोडोमेन, तो आप q की वैल्यू रखो यहाँ पे, y की कोई भी वैल्यू, ये भी, ये भी बिलोंग करेगा ना, वो टोटल q आएगा, मतलब रेशनल नंबर ही आएगा। इसका मतलब क्या हो गया, आंटो हो गया। क्या हो गया है, आंटो हो गया। जब x की वैल्यू डोमेन की आएगी तो वो आंटो हो जाएगा, और ये y plus four by three हमेशा क्या आएगा, रेशनल नंबर आएगा, तो इसलिए ये क्या हो गया, आंटो हो गया। क्लियर है, आगे चलिए, इसलिए क्वेश्चन वन वन आंटो हो गया, ठीक है ना। ओके बच्चों, ये सॉल्व द डिफरेंशियल इक्वेशन, क्या solve the differential equation this, ये है आपका।
ठीक है। तो इसमें आपको इसको बोलते हैं बाउंड्री कंडीशन, ठीक है ना। ये आपका है देखो log of d y by d x is equal to three x plus four y, ये है। तो यहाँ से d y by d x निकाल लो बच्चों फटाफट, ये यहाँ बेस ही रहता है, ये हो जाएगा e power three x plus four y, clear है। तो या कह सकते हो ई पावर थ्री एक्स और इंटू ई पावर क्या फोर वाई इंडेक्स ला से। तो यहाँ से क्या आएगा जी, d y upon e power four y is equal to e power three x d x. फिर यहाँ से इंटीग्रल कर दो, उसको ऊपर ले आओ, e power minus four y d y is equal to e power three x d x. यहाँ से इंटीग्रल आएगा e power minus four y by minus four is equal to e power three x by three plus constant आ गया। अब x equal to zero, y equal to zero यहाँ रख करके सी निकालो और सी उठा के फिर यहीं रख दो। एक्चुअली जब इसको बोलते हैं बाउंड्री कंडीशन, और इसमें क्या होता है कि वैल्यू रखते हो तो जो आपका कांस्टेंट की वैल्यू है वो निकल जाएगी, ठीक है ना। इसको पर्टिकुलर सॉल्यूशन कहते हैं, विशिष्ट हल कहते हैं, ठीक है ना। चलिए हो गया सॉल्यूशन आपका है तुरंत। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है कि इसमें सेकंड डेरिवेटिव पूछा है, x इक्वल टू ए का ये दिया हुआ भाई, सेम क्वेश्चन है जैसे। चलिए तो d x by d t निकाल लेना, वो निकल जाएगा, एकदम सिंपल है। D x by d t निकाल लिए, d y by d t निकाल लीजिएगा, फिर आप d y by d x निकाल लीजिएगा, और जब d y by d x आएगा तो फिर सेकंड डेरिवेटिव निकल जाएगा। इसलिए इस क्वेश्चन को मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आप इस क्वेश्चन को कर चुके हैं, उसी टाइप का जब पैरेलल क्वेश्चन दो क्वेश्चन कर चुके हैं हम लोग, ठीक है। चलिए ये देखिए, ये देखिए, ये तो और इसी इजी क्वेश्चन है। Y दिया हुआ है, d two y by d x two minus m plus n d y by d x इतना इक्वल जीरो। आप पहले d y by d x निकाल लेना इजीली, फिर d two y by d x two निकाल लेना, यहाँ पे पोस्ट कर देना, सब कैंसिल हो जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा एकदम। ये लल्लन टॉप सवाल है, कोई दिक्कत नहीं है, कर लोगे ना, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आइए, ये क्वेश्चन देखिए, प्यारा क्वेश्चन है कि ये फंक्शन दिया है, कह रहा है कि k की वैल्यू फाइंड करो ताकि फंक्शन कंटिन्यूअस हो जाए, ठीक है। तो कंटिन्यूअस के लिए क्या होगा कि इसकी लिमिट निकाल लो, वही k के इक्वल आ जाएगी। ये थ्री दिया हुआ है, x equal to pi by two पे वैल्यू ऑफ the function three है, तो limit x tending to pi by two और k cos x by pi minus two x. हम इसको राइट लिमिट से कर लेते हैं अगर सवाल को, तो limit x tending to zero k cos x के स्थान पे क्या होगा, a plus h pi by two plus h upon क्या, pi minus two pi by two plus h. चलिए के Cos 90 plus theta minus sine theta second में जाएगा, क्यों, माइनस साइन थीटा, ओके। और ये टू से टू कैंसिल होगा, पाई से पाई कैंसिल होगा, माइनस माइनस एच हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है, minus h, sorry minus h, फिर माइनस से माइनस कैंसिल जाएगा, और साइन एच बाई एच क्या होता है, वन होता है, तो ये आपकी के आ गई, क्या आ गई, इसकी वैल्यू क्या है, राइट लिमिट क्या आ गई, के आ गई। और अगर ये कंटिन्यूअस है तो राइट लिमिट और लेफ्ट लिमिट दोनों क्या आ जाएंगे, सेम हो जाएंगे। और R H L is equal to L H L, तो K is equal to value of the function f pi by two की वैल्यू क्या है, थ्री है, इसलिए के की वैल्यू क्या आएगी, थ्री आएगी। एक्चुअली इसमें करते क्या है कि जो इसकी लिमिट होती है निकालिए, उसको वैल्यू ऑफ द फंक्शन के इक्वल कर दीजिए, वही के का मान हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी इसका कंसेप्ट दिया है कि फंक्शन ऑलरेडी क्या है, कंटिन्यूअस है, तो कंटिन्यूअस है तो इसका आपका सेम हो ही जाएगा वैल्यू, ठीक है ना। चलिए इसके बाद आइए, चलिए ये देखिए, ये बेहतरीन क्वेश्चन एकदम पेपर में आउट क्वेश्चन होता है। मैट्रिक्स मेथड से सॉल्व करना सारे बच्चे जानते हैं। एक्स इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों, ए इनवर्स बी होता है। ए इनवर्स निकाल लोगे क्या, adjoint A upon determinant A से, ठीक है। और बी मैट्रिक्स जो होती है वो हमारी ये है eight one four column matrix, और ए मैट्रिक्स जो होगी बच्चों वो आपकी थ्री क्रॉस थ्री की होगी, क्या, three two three two one minus one four minus three two हो गया। अब एडजॉइंट ए की बात करोगे ये क्या होता है, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर मैट्रिक्स, क्या होता है, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर मैट्रिक्स। और कोफैक्टर निकालना आपको पता है, रख दोगे सॉल्व कर लोगे और आराम से एक्स वाई जेड की वैल्यू निकाल लेना। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, बच्चे यूपी बोर्ड के हमेशा इसको मॉड ए पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं बच्चे, नहीं गुरुदेव पढ़ते हैं, तो इट्स अनफॉर्चुनेट, मत पढ़ा करिए, बड़ा तकलीफ होता है, हार्डली कह रहा हूँ। यहाँ पे मॉड ए नहीं है, डिटर्मिनेंट है, ठीक है, ओके। चलिए now I think this is the last one and one part is again maybe, हाँ yes this is the last question, find the value of this integral. तो ये क्वेश्चन बहुत वेल पॉपुलर है, each and every book solve example available रहता है। आपको बता चुका हूँ मैं, पी फोर प्रॉपर्टी होती है zero to a f of x d x equal to zero to a f of a minus x. इसको आप लगाएंगे और इसमें एक प्रॉपर्टी है और जो मैं बताया था जीरो टू टू ए, अभी एक लास्ट क्वेश्चन और था, f x d x equal to two times zero to a f of x d x If f two a minus x is equal to f x. इन दो प्रॉपर्टी के यूज से ये क्वेश्चन बनेगा और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसकी वैल्यू आएगी minus pi by two log two. कई बार पेपर में ऐसा देता है pi by two log one by two using the property of logarithm. So this is the I think the last question for your board examination 24 and, uh, no problem at all. बच्चों मैंने पूरी कोशिश की है और इस क्वेश्चंस को आप पूरा डिटेल में करिएगा। कोई कोई समस्या होगी तो आप इसमें कमेंट कर सकते हैं। फिर मैं, मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको तीन चार Model Paper और दूं जिससे आपको पूरी तरह से कंटेंट आपके दिमाग में बैठ जाए, जिससे एग्जामिनेशन में आपको कोई प्रॉब्लम ना फेस करना पड़े। ठीक है बच्चों, तब तक के लिए नमस्कार बच्चों। हम्म?